आदेल, सुआगात, आप सोबी को एक बार फिर से मेरे चनल पे दो, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ ऑनलाइन राशन काड़ एपलाई के बारे में दोस्तो अगर आप ऑनलाइन राशन काड़ एपलाई करना चाते हो इंटरनेट पे, गूगल पे, यूट्यूब पे, इन ओनलाइन राशन कार्ड के बारे में बहुत ज़्यादा सर्च कर रहे हो यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोज अवेलेवल है, आप देख रहे हो ओनलाइन राशन कार्ड कैसे अपलाई किया जाता है तो आपके लिए ये वीडियो बिल्कुल सही वीडियो है, अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो दोस्तों मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, आपका बहुत सारा वक्त वरबाद होने से बच सकता है दोस्तों यूट्यूब के इस्पेशली बात करो तो बहुत सारे वीडियो ऐसे आ रहे हैं जहां पर आपको ओनलाइन राशन कार्ड अपलाई करने के बारे में बताया जा रहा है लेकिन इस फैक्ट जो हो नहीं बता रहे हैं वीडियो के एंड में एकदम एंड में थोड़ा सा फैक्ट जो है आपको पता देते हैं आप पूरा वीडियो देख लेते हैं आपको टाइम वेस्ट हो जाता है लेकिन लास्ट में आपको कुछ और पता चलता है या फिर बहुत सारे लोग जो हैंड नहीं देखके भी अभी तक ये apply process जो है all over इंडिया पे लागू नहीं हुआ है especially ये apply process जो है अभी फिलहाल इंडिया में एक ही जगा पे लागू हुआ है वो है चंडिगर अगर आप चंडिगर के स्थाई वाशिंदा है तो आप यहाँ पे apply कर सकते हैं ताकि इंडिया के कहीं भी किसी भी स्टेट पे अभी ऑनलाइन राशन काट apply process स्टार्ट नहीं हुआ है लेकिन यह नहीं है कि स्टार्ट नहीं होगा जब होगा तो मैं पूरा process आप लोगों के लिए बना के ले क्या हूँगा वीडियो में पूरा details में आपको दिखाऊंगा चैनल के साथ जुड़े रहे सब्सक्राइब करके अगर facebook पे देख रहे तो follow करे के दोस्तों इस तरह का जो है फेक वीडियो फेक नहीं है आधी अधूरी information जो आप से share कर रहे हैं उससे बचे ताकि आप अपना time जो है वेस् राशन कार्ड apply अभी all over India में start नहीं हुआ है इंडिया का सिर्फ एक ही जगा है वह है चंडिगर जहां पर यह start हुआ है तो अगर आप online राशन कार्ड apply among apps से start करना चाते है प्रोसेस करना चाते है राशन कार्ड को apply करना चाते है तो अभी रुप जाईए चैनल पर आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आप सब का बहुत बहुत धेनेवाद